दोस्तों क्या आप बिजनिस बैंकिंग से प्रेशान है यदि हाँ तो ये दो मिनिट का वीडियो आपके लिए काफी लाबदा ही हो सकता है जैसे कि क्या फ्रेंगस आप अपनी बैंकिंग सिफ्ट करना चाहते हैं किसी दूसरे बैंक में और आपका एकजिस्टिंग बैंक आपसेoning प्रीपेमिन का प्रेंगक चार्जेज की रिमार्द कर रहा है further, क्या friends आप सही rate of interest अपने bank को पे कर रहे हैं? सही rate of interest का benchmark क्या है? क्या आप अपने bank से rate of interest के reduction के लिए follow कर रहे हैं? क्या friends, bank ने आपको active mark कर दिया है और limit surrender करने के लिए बोल दिया है? तो उस situation में हम क्या करें? क्या फ्रेंड्स आपने जो funding ले रखी है वो अपनी business department के बोडिंग ले रखी है यानि ये right facility for your business क्या फ्रेंड्स आपने लोन लेते हुए जो document sign किये थे उसमें hearing policies को पढ़ लिया था जो कि आपको future में कश्दाई हो सकती है क्या फ्रेंड्स जिन terms and condition पर आपका loan sanction हुआ है क्या आप उन condition को fulfill कर रहे है या उन पर penalty bank को pay कर रहे है क्या फ्रेंड्स जो आप अपने फ्रेंड्स से statements बना रहे हैं वो as per bank loans prepare कर रहे है क्या फ्रेंड्स जैसे कि आप जानते हैं GST 1.4.2017 से applicable हो गया है क्या आपने उसका impact अपनी working capital का calculate कर लिया है और bank को propose कर दिया है and I'm spend के लिए, renewal के लिए इनी चीजों का solution लेते हुए आप हुमारी seminar जो की डैली में होने वाली है उसे जोरिंग कर सकते हैं और lab उठा सकते हैं seminar detail के लिए आप इस इंपर दिये नंबर पर संपर कर सकते हैं और seminar detail ले सकते हैं